जय हिंद दोस्तों, welcome to the sarkari job. यह हमारी छत्तीसगढ़ जीके की चौथी क्लास है, जिसमें आज हम डिस्कस करेंगे जिला दंतेवाड़ा। दंतेवाड़ा ज़िले से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं NMDC के एग्ज़ाम में, उन सारे क्वेश्चनों को आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सभी लोग वीडियो को ज्वाइन कर लीजिए तथा साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया, subscribe कर दीजिए। NMDC की प्रिपरेशन हम इसी चैनल के माध्यम से आपको आगे भी करवाते रहेंगे। तो चलिए देखते हैं आज की क्लास में क्या क्या दिया है। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं यहाँ पे जिला, तो इसका गठन कब हुआ था। तो जो छत्तीसगढ़ का दंतेवाड़ा जिला है, इसका गठन हो गया था उन्नीस सौ अंठानवे में, 1998 में इसका गठन हो गया था। अगर इसका पुराना नाम पूछा जाए तो इसका पुराना नाम दंडकारण्य था, लेकिन 2003 में दंतेवाड़ा ज़िले का नाम परिवर्तित करके दंतेवाड़ा ज़िला ही रखा गया था। अगर यह पूछ लिया जाए कि दंतेवाड़ा जिला का मात्र जिला कौन सा है, मतलब दंतेवाड़ा जिला किस से अलग होकर बना है, तो यह बस्तर से अलग होकर बना है और यह बस्तर संभाग में ही आता है। कौन? दंतेवाड़ा जिला। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे यहाँ पर जिला का मुख्यालय कहाँ है, तो दंतेवाड़ा जिले का मुख्यालय जो स्वयं दंतेवाड़ा ही है, यहीं पर इसका मुख्यालय है। चलिए आगे देख लेते हैं। अगर यह पूछा जाए कि दंतेवाड़ा जिले के सीमावर्ती जिले कौन कौन से हैं, तो दंतेवाड़ा जिले के सीमावर्ती जिले हैं, एक है बस्तर, दूसरा है सुकमा, तीसरा है बीजापुर। तो यह तीन जिले जो है यह दंतेवाड़ा जिले के साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं। आपको यह भी पूछा जा सकता है कि तीन नाम ऑप्शन में दे देगा और यह पूछेगा कि निम्न में से कौन सा जिला दंतेवाड़ा सीमा को नहीं टच करता है, नहीं छूता है, तो आप इन तीन जिलों के नाम याद रखिएगा, बस्तर, सुकमा और बीजापुर। यह तीनों की सीमा दंतेवाड़ा जिले से लगती है। आगे देख लेते हैं, आगे यहाँ पे दंतेवाड़ा जिले की कुल तहसील कितनी है, तो दंतेवाड़ा जिले में टोटल पाँच तहसील है और वो कौन कौन सी है, एक है दंतेवाड़ा, दूसरी है गीदम, तीसरी है कटे कल्याण, चौथी है कुआकोंडा तथा पांचवी है बड़े बचेली। अगर विकासखंड पूछ लिया जाए तो दंतेवाड़ा जिले में विकासखंडों की कुल संख्या है चार, जिसमें है गीदम, दंतेवाड़ा, कटे कल्याण और कुआकोंडा। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे इसमें दंतेवाड़ा जिले में नगर पालिका परिषद, तो दंतेवाड़ा जिले में नगर पालिका परिषद जो है वह तीन है, एक है दंतेवाड़ा, तीसरा दूसरा है बड़े बचेली, तीसरा है किरंदुल। किरंदुल क्या है यहाँ पर, नगर पालिका परिषद है। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे दिया है यहाँ पर नगर पंचायत, दंतेवाड़ा जिले में नगर पंचायत कितनी है, तो बारसूर और गीदम यह दो नगर पंचायत है दंतेवाड़ा जिले में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। विधानसभा क्षेत्र अगर पूछा जाए कि दंतेवाड़ा जिले में विधानसभा क्षेत्र कौन कौन सा है या कौन सा है, तो दंतेवाड़ा जिला जो है यह अनुसूचित जनजाति विधानसभा क्षेत्र है। मतलब यहाँ पर जो सीट आएगी विधानसभा की वो किसकी आएगी, अनुसूचित जनजाति की आएगी। चलिए आगे देख लेते हैं।
आगे यहाँ पे दंतेवाड़ा ज़िले का कुल क्षेत्रफल कितना है, तो अगर आपसे यह पूछा जाए कि दंतेवाड़ा ज़िले का कुल क्षेत्रफल कितना है तो वह होता है तीन हज़ार चार सौ दस दशमलव पाँच जीरो वर्ग किलोमीटर। कितना है? चौंतीस सौ दस दशमलव पचास वर्ग किलोमीटर। आगे देख लेते हैं। आगे इसमें कुल जनसंख्या, अगर दंतेवाड़ा ज़िले की कुल जनसंख्या पूछी जाए तो दो लाख तिरासी हज़ार चार सौ उनासी जनसंख्या है यहाँ की दंतेवाड़ा ज़िले की। अगर भाषा तथा बोली पूछी जाए तो दंतेवाड़ा ज़िले में हिंदी, छत्तीसगढ़ी, गोंडी और हल्बी मुख्य रूप से चार भाषाएं बोली जाती है। कौन कौन सी भाषाएं बोली जाती है? हिंदी, छत्तीसगढ़ी, गोंडी और हल्बी। दंतेवाड़ा ज़िले की कुल गाँवों की संख्या अगर आपसे पूछ ली जाए तो इसमें कुल दो सौ चौंतीस गाँव है जो दंतेवाड़ा ज़िले में आते हैं। अगर बैंकों की संख्या पूछ ली जाए तो छोटी बड़ी कुल मिला के दंतेवाड़ा ज़िले में टोटल अट्ठाईस बैंक है। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे यहाँ पे सार्वजनिक वितरण प्रणाली, तो जनसंख्या ओ सॉरी सार्वजनिक वितरण प्रणाली की संख्या जो है वह है एक सौ पैंतालीस। दंतेवाड़ा ज़िले की जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है इनकी संख्या है एक सौ पैंतालीस। अगर यह पूछ लिया जाए कि दंतेवाड़ा ज़िले में कुल कितने कॉलेज या विश्वविद्यालय है तो यहाँ पर कुल छः कॉलेज हैं। बिजली घर अगर पूछ लिया जाए तो यहाँ पर कुल दस बिजली घर है। फ्रेंड्स, इसमें दंतेवाड़ा ज़िले की सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शामिल किए गए हैं, इससे बाहर आपको कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। और आगे भी हम दंतेवाड़ा ज़िले से रिलेटेड एमसीक्यू क्वेश्चन लेकर आएंगे, तो आप चैनल के साथ जुड़े रहिएगा और साथ ही साथ लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं। आगे है दंतेवाड़ा ज़िले में अस्पतालों की संख्या, तो यहाँ पर दिया है 95 अस्पताल है दंतेवाड़ा ज़िले में। इसमें छोटे ब्लॉक लेवल के अस्पताल भी है जो ग्रामीण इलाकों में होते हैं, उन भी अस्पतालों को शामिल किया गया है। तो टोटल जो अस्पताल है दंतेवाड़ा ज़िले में कितने हैं, वो पंचानवे अस्पताल है। अगर नगरीय निकाय पूछा जाए तो दंतेवाड़ा ज़िले में जो नगरीय निकायों की संख्या है वह कुल पाँच है। अगर गैर सरकारी संगठन पूछे जाए तो गैर सरकारी संगठन की संख्या यहाँ पर तेईस है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है यहाँ पे डाक, जो डाकघरों की संख्या है वह सेवेंटी वन है। दंतेवाड़ा ज़िले में कुल इकहत्तर डाकघर है। और स्कूलों की संख्या पूछी जाए तो यहाँ पर कुल मिलाकर एक हज़ार चौदह स्कूल है। अगर यह पूछ लिया जाए कि दंतेवाड़ा ज़िले में कुल स्कूलों की संख्या कितनी है तो आपका आंसर आएगा एक हज़ार चौदह। चलिए आगे देख लेते हैं। दंतेवाड़ा ज़िले में कुल ग्राम पंचायतों की संख्या पूछी जाए तो एक सौ तिरतालीस ग्राम पंचायत है दंतेवाड़ा ज़िले में। अगर कुल तहसीलों की संख्या पूछी जाए तो हमने ऊपर ही डिस्कस किया है, पाँच तहसीलें आती है दंतेवाड़ा ज़िले में। अगर यह पूछ लिया जाए कि दंतेवाड़ा ज़िले में पुलिस स्टेशन कितने हैं तो टोटल ग्यारह पुलिस स्टेशन है दंतेवाड़ा ज़िले में। चलिए आगे देख लेते हैं हम दंतेवाड़ा ज़िले के पिन कोड, जो पिन कोड होते हैं वो अलग अलग होते हैं तो सभी को हम डिस्कस कर लेते हैं।
तो यहाँ पर देखिएगा, पहले दिया है दंतेवाड़ा स्वयं, इसका पिन कोड है four nine four four nine. और यह पूछ लिया जाए कि गीदम का पिन कोड क्या है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पिछले साल भी NMDC के एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे। अगर आप 2018 का क्वेश्चन पेपर देखते हो तो उसमें आपको ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। और गीदम का पिन कोड पूछा जाए तो four nine four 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 one है। कटे कल्याण का पिन कोड अगर पूछ लिया जाए तो इसका पिन कोड आता है four nine four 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 nine. चलिए आगे देख लेते हैं। आगे इसमें कुआकोंडा, तो कुआकोंडा का जो पिन कोड है वह है four nine four five five two. और अगर बचेली का पूछ लिया जाए, यह दोनों याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, यह पूछ सकता है। तो बचेली का पिन कोड जो है वो four nine four double five three और किरंदुल का जो पिन कोड है वो four nine four double five six. दोनों में एक ही चीज़ का अंतर है, इसमें थ्री है और इसमें सिक्स है। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे इसमें कुछ कॉलेजों के बारे में बताया गया है कि दंतेवाड़ा ज़िले के महत्वपूर्ण कॉलेज, तो नंबर एक पर आता है NMDC DAV polytechnic महाविद्यालय, और कहाँ स्थित है यह? यह गीदम में स्थित है। निजी कृषि महाविद्यालय यह कहाँ स्थित है? तो यह दंतेवाड़ा ज़िले में स्थित है। चलिए आगे देख लेते हैं। महेंद्र कर्मा महिला स्नातक महाविद्यालय यह कहाँ स्थित है? तो यह भी दंतेवाड़ा में स्थित है। अगला है यहाँ पर लाइवलीहुड कॉलेज दंतेवाड़ा, यह कहाँ है? दंतेवाड़ा में ही है। शासकीय अरविंद महाविद्यालय कहाँ है? तो यह किरंदुल में है। अगर यह पूछ लिया जाए कि किरंदुल में कौन सा महाविद्यालय है, तो शासकीय अरविंद महाविद्यालय है जो किरंदुल में स्थित है। आगे यहाँ पे शासकीय दंतेश्वरी स्नातकोत्तर कॉलेज या महाविद्यालय यह कहाँ है? तो यह भी दंतेवाड़ा में ही स्थित है। चलिए आगे देख लेते हैं फ्रेंड्स। अब यहाँ पर है इसमें भूगर्भिक शैलक्रम, तो दंतेवाड़ा में जो है यह धारवार की चट्टानें पाई जाती है और यहाँ की प्रमुख मिट्टी पूछ ली जाए तो यह प्रमुखतः लाल दोमट मिट्टी पाई जाती है। अगर आपसे यह क्वेश्चन पूछा जाए कि दंतेवाड़ा जिले में कौन सी मिट्टी की अधिकता पाई जाती है, तो लाल दोमट मिट्टी की अधिकता पाई जाती है। खनिजों के बारे में देख लेते हैं। तो दंतेवाड़ा जिले का जो मुख्य खनिज है वह है लोह अयस्क, टीन एवं कोरंडम। तो जो लोह अयस्क है यह आप सभी जानते हो, किरंदुल बचेली कॉम्प्लेक्स दोनों में लोह अयस्क का ही उत्खनन होता है। आगे देखते हैं इसमें, आगे है दंतेवाड़ा लोह अयस्क व टीन के उत्पादन में वो भंडार में अग्रणी है। किसके किसके उत्पादन व भंडार में अग्रणी है? अयस्क, टीन के उत्पादन में, लोह अयस्क और टीन के उत्पादन में। अब यहाँ पर एक प्रमुख खदान है जिसको कहते हैं हम बेलाडिया की पहाड़ी, और यहाँ पे बेलाडिया की खदान भी है। तो क्या उत्पादन होता है इसमें? तो इसमें लोह अयस्क भंडार क्षेत्र है।
और यहाँ पर जो कंपनी खदान कर रही है उसका नाम क्या है? NMDC है। तो 1968 से NMDC द्वारा यहाँ पे खदान प्रारंभ किया गया है बेलाडिया की खदान में। और एशिया का सबसे बड़ा लोह खदान कौन सा है? तो वह बेलाडिया की खदान ही है, जो एशिया का सबसे बड़ा लोह खदान है। यहाँ पर अगर लोहा पूछ लिया जाए किस किस प्रकार का लोहा पाया जाता है, तो हेमेटाइट किस्म के लोहे की अयस्क की प्राप्ति होती है बेलाडिया की खदान में। चलिए आगे देख लेते हैं। अगर आपसे यह पूछ लिया जाए कि बेलाडिया के उत्खनन से जो लोहा प्राप्त होता है वह कहाँ निर्यात किया जाता है, तो यह जापान को निर्यात किया जाता है। और किस रास्ते से निर्यात किया जाता है, तो जो विशाखापट्टनम बंदरगाह है वहाँ से इसको निर्यात किया जाता है। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे यहाँ पे दिया है बेलाडिया पर प्रदेश की दूसरी तथा दक्षिण छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी नंदरीराज पहाड़ी है, जिसकी कुल ऊंचाई अगर आपसे पूछ ली जाए तो इसकी कुल ऊंचाई है 1210 मीटर। कितनी ऊंचाई है इसकी? नंदरीराज पहाड़ी की 1210 मीटर इसकी टोटल ऊंचाई है। टीन भंडारण क्षेत्र, चलो देखते हैं टीन भंडारण क्षेत्र को। तो भारत का सबसे बड़ा मशीनीकृत खान कहाँ है? तो यह दंतेवाड़ा जिले में ही है, जो कि टीन भंडारण क्षेत्र का भारत का सबसे बड़ा मशीनीकृत खान है। अब यहाँ पर कुछ मंदिर है दंतेवाड़ा की, वो देख लेते हैं। तो दंतेवाड़ा में एक दंतेश्वरी मंदिर स्थित है। काकतीय वंश शासक अम्मदेव द्वारा संखिनी तथा डंकिनी नदी के संगम पर निर्माण करवाया है। अगर यह पूछ लिया जाए कि दंतेश्वरी मंदिर कहाँ स्थित है, किस नदियों के संगम पर है, तो संखिनी तथा डंकिनी नदियों के संगम पर स्थित है माँ दंतेश्वरी का मंदिर। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे यहाँ पे बारसूर, तो बारसूर में कौन कौन से मंदिर है? तो यहाँ पर है छिंदक नंगावंशी शासकों की राजधानी थी बारसूर। और यहाँ प्रसिद्ध मंदिर जो है वह है बत्तीसा मंदिर तथा मामा भांजा मंदिर। यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। बत्तीसा मंदिर कहाँ है? बारसूर में है। और मामा भांजा मंदिर भी वही बारसूर जो कि दंतेवाड़ा जिले में आता है वहाँ पर स्थित है। यहाँ पर विशाल गणेश की प्रतिमा भी स्थित है, जो बालू के, जो बालू होती है ना, उनके छोटे छोटे टुकड़ों से मिलाकर बनी गई है। यहाँ पर दो गणेश जी की प्रतिमाएं है। और चंद्र दित्तेश्वर मंदिर यह भी कहाँ है? दंतेवाड़ा जिले में ही स्थित है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। आगे की क्लास में हम और भी दंतेवाड़ा जिला और छत्तीसगढ़ जिले से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आएंगे। जो भी लोग NMDC की प्रिपरेशन कर रहे हो वो चैनल को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ जिन जिन लोगों ने subscribe नहीं किया subscribe कर दीजिएगा और आपके पास जितने भी स्टडी ग्रुप है वहाँ पर share भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में कुछ नए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ में।